हेलो गाइज, मैं नाम विभू और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Hyundai venue के SX turbo variant के बारे में बात। आज की वीडियो में इस गाड़ी का फुल डिटेल वॉक अराउंड रिव्यू हम करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको इस गाड़ी का एक्स शोरूम प्राइस बता देता हूँ, वो है टेन लाख सेवन थाउजेंड। Venue के इस वेरिएंट के अंदर आपको मिलता है 1.0 लीटर का थ्री सिलेंडर टर्बो चार्ज इंजन, जो कि प्रोड्यूस करता है 118 पीएस की पावर और 182 एनएम का टॉर्क। तो ये तो है इस गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशन। अब चलते हैं गाड़ी की फ्रंट प्रोफाइल्स में। तो कुछ इस तरह की यहाँ पर आपको रिमोट की देखने के लिए मिलती है। दो कीज़ यहाँ पर मिलती है, एक सिंपल की, एक रिमोट की आपको यहाँ पर मिलती है, जो कि एक फ्लिप की है, जिसके अंदर आपको लॉक, अनलॉक और बूट ओपन करने का ऑप्शन यहाँ पर मिलता है। तो काफ़ी अच्छे फीचर्स आपको की के अंदर मिलते हैं। फ्रंट प्रोफाइल की तरफ यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको इंडिकेटर यहाँ पर मिल जाते हैं, जो कि देखने पर काफ़ी सुंदर लगते हैं। नीचे की तरफ हेडलाइट मिलती है जो कि प्रोजेक्टर है, और वहीं पे आपको एलईडी डीआरएल्स मिलती है। और जो फॉग लैंप्स है वो भी प्रोजेक्टर ही यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं। फ्रंट ग्रिल की बात करें तो क्रोम ट्रीटमेंट के साथ फ्रंट ग्रिल आती है। काफ़ी बड़े साइज की ग्रिल आपको Venue के सभी वेरिएंट्स के अंदर मिलती है। सामने की तरफ Hyundai का लोगो यहाँ पर मिलता है। अगर बात करें इस कार के सेफ्टी फीचर्स की तो यहाँ पर आपको A B S, E B D, front में एयरबैग्स देखने के लिए मिलते हैं। अब चलते हैं गाड़ी की साइड प्रोफाइल की तरफ और देखते हैं साइड प्रोफाइल में आपको कैसे फीचर्स देखने के लिए मिलते हैं। डायमेंशंस की बात करें तो लेंथ आपको three double nine five M M की मिलती है, विड्थ वन डबल सेवन जीरो की मिलती है, height one six zero five M M की मिलती है। तो अब बात करते हैं इस गाड़ी के व्हील्स के बारे में। इस कार के अंदर आपको 16 इंच के स्टील व्हील देखने के लिए मिलते हैं विद व्हील कैप्स, पर ये देखने पर बिल्कुल अलॉय की लुक दे रहे हैं। एम आर एफ पर टायर कंपनी से यहाँ पर मिलता है। और टायर प्रोफाइल की बात करें तो दो सौ पंद्रह साठ आर सोलह का यहाँ पर टायर मिलता है। फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं, रियर में ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं। और फेंडर्स पे यहाँ पर ब्लैक कलर की क्लाइडिंग दी गई है। ओ जो है वो आपको बॉडी कलर यहाँ पर मिलते हैं विद टर्न इंडिकेटर, जिन्हें आप ऑटो एडजस्ट भी यहाँ पर कर सकते हैं। डोर हैंडल्स भी आपको बॉडी कलर मिलते हैं, बी पिलर आपको ब्लैक टेड मिलता है और जो डोर्स है उनके नीचे भी आपको ब्लैक कलर की क्लैडिंग दी गई है। अगर इस कार की ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 190 mm की यहाँ पर ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। वहीं इसके कॉम्पिटिटर किया सोनेट की बात करें तो 205 mm की उसके अंदर मिलती है। तो किया सोनेट के अंदर आपको 15 mm ज़्यादा ग्राउंड क्लियरेंस देखने के लिए मिलती है Venue से। बैक प्रोफाइल की बात करें तो कुछ इस तरह की बैक प्रोफाइल यहाँ पर मिलती है। एलईडी टेल लाइट्स यहाँ पर मिल जाती है, जिन्हें मैं आपको ऑन करके भी दिखाऊंगा। तो काफ़ी सुंदर ये रात के टाइम में देखने पर लगती है, बिल्कुल ही एलईडी यहाँ पर दी गई है। बैक प्रोफाइल के और फीचर्स की बात करें तो रूफ के अंदर आपको यहाँ पर शार्क फिन एंटीना मिल जाता है, रूफ रेल्स मिल जाती है जो कि वर्किंग है, काफ़ी ज़्यादा ये अच्छी है। आप इन पर थोड़ा बहुत सामान भी अपना रख सकते हैं ईजिली। बैक ग्लास के अंदर यहाँ पर आपको डिफोगर, हाई स्टोन माउंट लाइट मिल जाती है, कोई भी स्पॉइलर वगैरह नहीं है यहाँ पर। नीचे की तरफ Venue की बैजिंग और Hyundai का लोगो मिल जाता है क्रोम के साथ। यहीं पे आपको नीचे की तरफ टर्बो की बैजिंग देखने के लिए मिल जाती है। और बैक बम्पर के अंदर यहाँ पर रिफ्लेक्टर्स देखने के लिए मिलते हैं जो कि वर्किंग है। इन पे बैक गियर लगाने पर लाइट भी ऑन हो जाती है। बैक बम्पर के अंदर ही दो रिवर्स पार्किंग सेंसर भी मिल जाते हैं और नीचे की तरफ रिवर्स कैमरा भी यहाँ पर मिलता है। दो लाइट यहाँ पर मिलती है जो कि आपकी नंबर प्लेट के लिए होती है। तो बात करते हैं इस गाड़ी के बूट स्पेस के बारे में। इस कार के बूट को आप अपनी की से भी ओपन कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है। यहाँ पर पार्सल ट्रे मिल जाती है। बूट्स के साइज की बात करें तो 450 लीटर का यहाँ पर बूट स्पेस मिलता है। यहाँ पर बूट लाइट्स भी मिल जाती है दोनों ही साइड येलो कलर की।
और स्पेयर टायर की बात करें तो यहाँ पर नीचे की तरफ आपको स्पेयर टायर मिलता है जिसका साइज एक इंच छोटा है, 15 इंच का ये स्टील व्हील यहाँ पर मिलता है। आप अगर टायर साइज की बात करें तो one ninety five sixty five R fifteen का यहाँ पर टायर देखने के लिए मिलता है, यानी कि एक इंच छोटा आपको स्पेयर टायर मिलता है Venue के अंदर। ज़्यादातर सभी गाड़ियों के अंदर आपको एक इंच छोटा ही मिलता है। तो ये तो इस गाड़ी के एक्सटीरियर के फीचर्स। अब चलते हैं गाड़ी के इंटीरियर के अंदर और देखते हैं इंटीरियर के अंदर आपको किस तरह के ऑप्शन मिलते हैं इस SX turbo variant के अंदर। फ्रंट डोर आप देख सकते हैं, ब्लैक कलर का फ्रंट डोर यहाँ पर मिलता है जिसके अंदर आपको काफ़ी सारे फीचर्स भी देखने के लिए मिलते हैं। एक एक करके मैं आपको सभी फीचर यहाँ पर दिखाता हूँ। जो डोर ओपनर है वो आपको सिल्वर फिनिशिंग के साथ यहाँ पर मिलता है। ऊपर की तरफ ट्विटर यहाँ पर मिल जाता है और यहाँ पर डोर आर्म रेस्ट के ऊपर कोई भी लेदर या फैब्रिक का यूज़ नहीं करा गया है। चारों पावर विंडो मिलती है, ORM को ऑटो एडजस्ट ऑटो फोल्ड भी यहाँ से कर सकते हैं। अब चलते हैं कार के इंटीरियर की तरफ। देख सकते हैं ब्लैक कलर का इंटीरियर यहाँ पर मिलता है, जहाँ पर बीच बीच में आपको सिल्वर फिनिशिंग का भी यूज़ करा गया है। सबसे पहले बात करेंगे इस गाड़ी के फ्रंट सीट्स की, तो यहाँ पर आपको ब्लैक कलर की सीट्स मिलती है जिन पे एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी मिल जाते हैं और ये कोई लेदर सीट्स नहीं है। और ड्राइवर साइड सीट की यहाँ पर हाइट भी एडजस्ट मैनुअली कर सकते हैं। अब बैठते हैं कार के अंदर, तो कुछ इस तरह का यहाँ पर राउंड शेप में लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील मिलता है। लेफ्ट हैंड साइड में सभी म्यूजिक सिस्टम के कंट्रोल मिलते हैं, राइट हैंड साइड में क्रूज कंट्रोल यहाँ पर मिलता है और यहाँ पर सिल्वर फिनिशिंग भी मिल जाती है। मीटर कुछ इस तरह का देखने के लिए मिलता है जिसके अंदर आपको लेफ्ट हैंड साइड में आरपीएम मीटर मिलता है और राइट हैंड साइड के अंदर यहाँ पर स्पीडोमीटर मिलता है और राइट हैंड साइड में यहाँ पर आपको हेडलाइट लेवलर मिल जाता है। डेड पेडल भी इस गाड़ी के अंदर यहाँ पर मिल जाता है। ये मैनुअल वेरिएंट है। तो अब बात करते हैं इस गाड़ी के म्यूजिक सिस्टम के बारे में। यहाँ पर 8 इंच की टच स्क्रीन मिलती है जो कि एंड्रॉयड एप्पल कारप्ले के फीचर्स के साथ आती है। ब्लूटूथ, ऑक्स, एफएम के भी ऑप्शन यहाँ पर मिल जाते हैं और फिजिकल नोब्स भी आपको मिलते हैं जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल एसी यहाँ पर मिल जाता है, 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट और यूएसबी पोर्ट्स भी यहाँ पर दिए गए हैं। 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन इस वेरिएंट के अंदर आता है, SX turbo variant के अंदर। बीच में यहाँ पर दो ग्लास होल्डर का स्पेस मिलता है और आर्म रेस्ट भी यहाँ पर मिल जाता है जिसे आप एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। और इसके अंदर आपको डिसेंट साइज का स्पेस मिलता है, कोई भी यहाँ पर यूएसबी पोर्ट वगैरह नहीं मिलता है। Manual day night rear view mirror मिलता है। रूफ के अंदर यहाँ पर आपको गाड़ी के अंदर येलो कलर की रीडिंग लाइट यहाँ पर मिल जाती है। को पैसेंजर साइड पे वैनिटी मिरर मिल जाता है विदाउट लाइट। ड्राइवर साइड पे कोई भी वैनिटी मिरर यहाँ पर नहीं दिया गया है। रूफ के अंदर यहाँ पर माइक मिल जाता है। और ग्लव बॉक्स की बात करें तो डिसेंट साइज के साथ यहाँ पर कूल्ड ग्लव बॉक्स देखने के लिए मिलता है, पर इसका साइज जो है वो थोड़ा छोटा मिलता है। इस वेरिएंट के अंदर आपको फ्रंट में 2 एयर बैग्स यहाँ पर मिल जाते हैं। और बात करें और फीचर्स की तो रूफ में एडजस्टेबल ग्रैब हैंडल मिलते हैं। अब आते हैं इस गाड़ी के मेन फीचर्स की तरफ। आपको इस SX turbo variant के अंदर सनरूफ भी यहाँ पर मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है। तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से काफ़ी बड़े से साइज़ का सनरूफ यहाँ पर मिल जाता है। अगर आप कंपेरिजन करेंगे नेक्सॉन से तो मुझे उससे थोड़ा ज़्यादा ये सनरूफ बड़ा लगा है देखने पर। ईजिली यहाँ से एक बंदा या दो बंदे निकल सकते हैं अगर नॉर्मल हेल्थ वाले हैं। तो ये तो हुए इस गाड़ी के फ्रंट Interior Features. अब चलते हैं गाड़ी की रियर सीट की तरफ और देखते हैं रियर सीट में आपको किस तरह की स्पेसिफिकेशन और कितना स्पेस यहाँ पर मिलता है। रियर डोर भी आपको ब्लैक कलर का ही मिलता है, जैसे कि पूरा इंटीरियर मिलता है। एक सिर्फ यहाँ पर पावर विंडो का स्विच, डोर ओपनर और एक स्पीकर और बोतल होल्डर का स्पेस मिल जाता है।
रियर सीट आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की यहाँ पर मिलती है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट यहाँ पर मिल जाते हैं, पर कोई भी बीच में आर्म रेस्ट वगैरह नहीं मिलता है। तो अब बैठते हैं कार के अंदर और देखते हैं स्पेस किस तरह का मिलता है। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छा यहाँ पर स्पेस मिल रहा है। और इंटीरियर आप देख सकते हैं रियर से देखने पर काफ़ी स्पोर्टी लगता है, गुड लुकिंग इंटीरियर है इस कार का। काफ़ी रूफ में येलो कलर की रीडिंग लाइट मिल जाती है। रियर में भी आपको इस गाड़ी के रियर एसी वेंट्स यहाँ पर मिल जाते हैं, जिन्हें आप एडजस्ट भी कर सकते हैं। और नीचे की तरफ यहाँ पर चार्जिंग पोर्ट भी मिल जाता है। जो इस गाड़ी का हम्प है वो आपको नॉर्मल साइज़ का मिलता है, ज़्यादा कम भी नहीं मिलता है और ज़्यादा भी नहीं मिलता है। तो फिक्स्ड ग्रैब हैंडल भी यहाँ पर मिलते हैं पीछे की तरफ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पार्सल ट्रे वगैरह आपको यहाँ पर सभी मिल जाती है। तो आज की वीडियो में बस गाइज यही था एक वॉक अराउंड रिव्यू Hyundai venue के SX turbo variant का। अगर आपको इसके S plus या S variant की वीडियो देखनी है तो वो भी चैनल पर अपलोड है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, अब वो वीडियो भी जाकर देख सकते हैं। तो आज की वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे कर लें, जिससे आपको सभी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। तो वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू सो मच.